हेलो बच्चों, नमस्कार। प्यारे बच्चों, आज हम 13.3 की आखिरी क्लास कवर कर रहे हैं और साथ ही साथ 13.4 भी शुरू कर लेंगे, ठीक है। तो इसमें आपका सेवंथ क्वेश्चन था बच्चों, सिक्स तक मैंने करा दिया था, सेवंथ क्वेश्चन मुझे कराना था। और क्वेश्चन कुछ इस प्रकार है, a cylinder bucket 32 centimetre high and with radius of base 18 centimetre. ठीक है जी, नहीं रेडियस नहीं है शायद ये इसका, एक मिनट बच्चों मुझे कुछ गड़बड़ लग रही है। हम्म, तो देखो, हाँ ठीक है, ये देखो बच्चों, ये एक सिलेंडर है, ठीक है, जिसकी रेडियस 18 सेंटीमीटर है और इसकी हाइट 32 सेंटीमीटर है, ठीक है। और कह रहा है कि ये ना पूरा का पूरा सैंड से भरा हुआ है। अब क्या है, इसको ना हमने क्या किया, सैंड से भरा हुआ है, this bucket is empty on the ground in conical shape. इसको ना, इसके अंदर जो रेत थी बच्चों, उसको हमने खाली किया और उसको ऐसे कॉनिकल शेप में खाली कर दिया। सही बात है भाई, जब बाल्टी में से आप रेत गिराओगे तो ऐसा ही बन जाता है वो, ठीक है। और कह रहा है जिसकी हाइट 24 सेंटीमीटर है, हाइट जो है कितनी है, 24 सेंटीमीटर है, ठीक है। तो कह रहा है what is the radius and slant height, कह रहा है स्लांट हाइट और रेडियस बताओ। बहुत सिंपल है बच्चों, मैंने क्या बताया था आप लोगों को कि जब भी किसी चीज को निकाल के दूसरे शेप में चेंज कर दिया जाता है तो उस जगह पे वॉल्यूम फिक्स हो जाता है। मतलब अगर शेप में चेंजेस है तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, वॉल्यूम वहां पे हमेशा फिक्स ही रहता है। समझ में आ रही है बात? वॉल्यूम फिक्स ही रहता है, तो बस बात खत्म। रेडियस ऑफ सिलेंडर 18 सेंटीमीटर, बेलन का व्यास की त्रिज्या इतनी, height of cylinder, height of cylinder कितना भाई, 32 सेंटीमीटर, बेलन की ऊंचाई 32 सेंटीमीटर। नाउ अब क्या है भाई, अब क्या है लेंथ ऑफ, अब क्या है लेंथ ऑफ, नहीं नहीं, अब हाइट ऑफ, इसको बड़ा एच मान लेना, हाइट ऑफ कोन छोटा H 24 centimetre, and let the radius and slant height of cone तो कितना बच्चों slant height of cone, R and L, radius है आर और ये कितना एल। माना त्रिज शंकु की त्रिज्या और तिर्यक ऊंचाई, त्रिज्या और तिर्यक ऊंचाई, ये आ गया। अब कंडीशन क्या है कि भाई volume of cylinder is equal to volume of cone, ठीक है। तो सिलेंडर कितना है भाई, पाई बड़ा आर का स्क्वायर बड़ा एच, वन बाय थ्री पाई छोटा आर का स्क्वायर छोटा एच, पाई से पाई कट गया, तीन वहां चला गया, और आर स्क्वायर मतलब एटीन इंटू एटीन और बड़ा एच मतलब थर्टी टू, और ये आर स्क्वायर, आर स्क्वायर नहीं पता, एच कितना है ट्वेंटी फोर। हाँ भाई, तो कितने कटेगा, छः से, तीन से काटेंगे आठ, ठीक है, आठ यहाँ मल्टीप्लाई कर रहा है, इधर आके डिवाइड करेगा, या फिर छोड़ो ना, आठ चौक बत्तीस, तो बस हो गया। Eighteen into eighteen three twenty four और ये फोर, आर स्क्वायर, स्क्वायर उठा के इनके ऊपर ले आओ, तो थ्री ट्वेंटी फोर इंटू फोर, तो थ्री ट्वेंटी फोर होता है एटीन का और फोर होता है टू का, तो आर आ गया थर्टी सिक्स सेंटीमीटर। तो बच्चों कौन का रेडियस जो है वो आया कितना, थर्टी सिक्स सेंटीमीटर। तो रेडियस आ गई, रेडियस आ गई ना। अब हमें क्या निकालना है, नाउ, अब क्या निकालना है, नाउ स्लांट हाइट, तिर्यक ऊंचाई। तिर्यक ऊंचाई होता है L is equal to under root H square plus R square, ठीक है। तो एच कितना है चौबीस, ये कितना है छत्तीस, ठीक है। चौबीस का स्क्वायर होता है पाँच सौ छिहत्तर, और छत्तीस का स्क्वायर कितना होता है, छत्तीस का स्क्वायर होता है बच्चों कितना होगा देख लो भाई, छः का स्क्वायर छत्तीस, छः, ठीक है, रह गया तीन, छः तीन अठारह दूनी, अठारह दूनी छत्तीस, छत्तीस तीन उनतालीस, उनतालीस का नौ रह गया तीन, तीन तीन नौ और दो बारह, तीन तीन नौ और तीन बारह, बारह सौ छियानवे ऐड कर दो, छः छः बारह का दो रह गया एक, नौ सात सोलह और एक सत्रह, सात रह गया एक, ठीक है, पाँच और दो आठ और ये एक, बारह सौ बहत्तर, ठीक है। तो बहत्तर, अठारह सौ बहत्तर, अठारह सौ बहत्तर किसका होता है, चेक करेंगे, स्क्वायर रूट निकालना सीखेंगे अठारह सौ बहत्तर का। हाँ भाई कितनी बारी में जाएगा, ये जाएगा चार बारी में, चार का स्क्वायर सोलह, ठीक है, चार का स्क्वायर सोलह, तो कितनी बारी में गया, ये आ गया आपका दो, नीचे उतरेगा सेवेंटी टू, चार ऐड करोगे आठ, ठीक है, तो कितनी बारी में जाएगा भाई, नौ, नौ बारी में चला जाएगा। देखो नौ नहीं इक्यासी, आठ, नौ अट्ठे बहत्तर, ये जाएगा तीन बारी में, तीन तिया नौ और तीन अट्ठे चौबीस, ठीक है, ये पांच बारी में जा सकता है, पांच बारी में पचम पच्चीस ना, तीन से ही जाएगा, तीन से ही जाएगा, तीन से जाएगा, तीन तिया नौ और आठ चौक ये, तो ये हो गया छियासी, और ये हो गया बारह में से तीन, और ये कितना बचा, छः, छः में से गया दो, ठीक है जी, इतना बच गया। और यहाँ पॉइंट जीरो, यहाँ लगा दो जीरो, तो कितनी बारी में जाएगा, दो बारी में जाएगा, पॉइंट दो, ठीक है, तो लगभग इतना, तो यानी ये आ गया आंसर forty three point two centimetre, इतनी आ गई स्लांट हाइट, ठीक है। करो इसे, स्क्वायर रूट निकालना था, करो इसको। चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 8, कह रहा है वाटर इन कैनाल, मतलब नहर होती है इसका मतलब, ठीक है, वाटर इन कैनाल 6 मीटर वाइड है बच्चों और 1.5 मीटर गहरा है, is flowing with the speed of 10 kilometre per hour, यानी एक घंटे में 10 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से पानी बह रहा है, 6 मीटर चौड़े और 1.5 मीटर गहरे पानी के उसमें नहर में। How much area will it irrigate in 30 minute, 30 minute में कितना एरिया कवर कर लेगा अगर if 8 centimetre of standing water is needed, अगर 8 सेंटीमीटर उसके अंदर पानी स्थिर है तो, ठीक है। तो चलिए भाई करते हैं जरा कवर, तो कितना कवर हो जाता है, ठीक। चलिए बच्चों देखो कैसे करेंगे। देखिए बच्चों अगर मैं बात बताऊं आपको, हम्म, ये है नहर, अगर मैं बात करूं, ये है नहर, ऐसा नहर, ठीक है, मान लो ये नहर है भाई, ठीक है, इस तरीके से इस नहर में पानी फ्लो कर रहा है। इस नहर में क्या कर रहा है बच्चों, पानी फ्लो कर रहा है, ठीक। अब पानी जो फ्लो कर रहा है वो क्या है, इसकी जो चौड़ाई है बच्चों वो है 6 मीटर, और जो इसका डेप्थ है, गहराई जो है वो है 1.5 मीटर, ठीक है। और जो ये पानी है, मान लीजिए मैं पानी ना इसमें ऐसे बना देता हूं आपकी सुविधा के लिए, ये पानी है, ठीक है, और इस पानी की स्पीड है 10 किलोमीटर पर आवर, ठीक है, ये स्पीड है। तो कह रहा बताओ 30 मिनट में कितना एरिया कवर हो जाएगा अगर 8 सेंटीमीटर पानी इसके अंदर है तो, ठीक है। तो बस बात खत्म भाई। चलिए, हाँ जी, विड्थ, विड्थ ऑफ कैनाल तो 6 मीटर, नहर की चौड़ाई, नहर की चौड़ाई 6 मीटर, डेप्थ ऑफ कैनाल 1.5 मीटर, नहर, नहर की गहराई, ठीक है, आगे नहर की गहराई 1.5 मीटर, ठीक है। अगला क्या है भाई, अगला क्या है कि अब इसने कितना एरिया कवर कर लिया। ए आखिरकार अगर हम बात करें कि भाई 1.5 मीटर इसकी गहराई है ये, और इसकी चौड़ाई है, तो ये चीज अपना एरिया बता देगी, अपना क्या बता देगी, एरिया बता देगी। तो चलो भाई पहले एरिया निकाल लेते हैं, ठीक है। तो हम निकालेंगे क्या भाई, area of canal, area of canal of flowing water, flowing water बहते जल द्वारा घेरा गया क्षेत्रफल, घेरा गया क्षेत्रफल। तो कितना है भाई घेरा गया क्षेत्रफल? हाँ जी देखो छह इसकी विड्थ है, डेढ़ इसकी हाइट है, ठीक है, और किस स्पीड से। अब जरा देखो ना भाई, आखिरकार नहर होता किस तरीके का, बस मेरे को इतना बता दो भाई, होता किस तरीके का। एक मिनट एक मिनट एक मिनट, कुछ गड़बड़ कर रहे हैं मैं यहाँ। एरिया नहीं रखो, वॉल्यूम रखो यहाँ पे। Volume of canal of flowing water, बहते हुए जल द्वारा, बहते हुए जल का आयतन, ये रखो, बहते जल का आयतन। अब देखो अगर नहर को आप अपने दिमाग में एज्यूम करोगे तो वो आपको ना क्यूबॉइड जैसा लगेगा, घनाभ जैसा। और घनाभ के अंदर जो पानी बहता है वो लंबाई में भी बहता है, चौड़ाई में भी बहता है और कुछ ऊंचाई पे भी बहता है, यानी length into breadth into height. तो देखो अगर मैं बात करूं लेंथ की, अगर मैं बात करूं लेंथ की, तो पानी किस स्पीड से जा रहा है? एक घंटे में दस kilometre, kilometre per hour multiply, यानी एक घंटे में दस किलोमीटर। अच्छा, चौड़ाई छह मीटर ही रहेगी, ऊंचाई डेढ़ मीटर रहेगी, लेकिन देखो ये दोनों मीटर में, ये किलोमीटर में, तो भैया बात नहीं बनेगी। तो किलोमीटर है तो मीटर में चेंज करो, हजार से मल्टीप्लाई, ठीक है। अब घंटे में, लेकिन जबकि मीटर को आवर्स में ना करके मिनट में करते हैं, ठीक है, किसमें किसमें करते हैं वही मिनट में करते हैं, क्योंकि पर मिनट के हिसाब से निकाल लो, ठीक है। तो कितना हो जाएगा sixty into six into one point five, ठीक है। तो भाई जीरो से जीरो कट गया, छह से छह कट गया, डेढ़ को इससे करोगे तो पंद्रह सौ मीटर क्यूब ये आ जाएगा। तो यानी भाई अगर मैं बात करूं कि एक मिनट में, ठीक है, मैं क्यों कर रहा हूं भाई, मैंने सिक्सटी से क्यों किया, क्योंकि उसने थर्टी मिनट का आंसर पूछा मुझसे, तो मैंने एक मिनट का हिसाब किताब लगा लिया कि एक मिनट में कितना पानी फ्लो करेगा। तो एक मिनट में बच्चों पंद्रह सौ मीटर क्यूब पानी फ्लो करेगा, और हमें कितने मिनट का निकालना है, थर्टी मिनट का। तो लो भाई, volume of water flowing in thirty minutes, ठीक है, तीस मिनट में, तीस मिनट में जल के बहाव का आयतन, बहाव का आयतन L into B into H, sorry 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 sorry, इतना करने की जरूरत ही नहीं है भाई। थर्टी मिनट में, एक मिनट में जब पंद्रह सौ है तो थर्टी मिनट में कितना होगा, पंद्रह तिया पैंतालीस, तीन जीरो, तो इतने मीटर क्यूब, पैंतालीस हजार मीटर क्यूब। कितना आ गया, पैंतालीस हजार मीटर क्यूब। अब इसने बोला है कि बताओ अगर मु-, अगर मुझे आठ सेंटीमीटर वाटर चाहिए, मतलब मान लो मुझे पानी सिर्फ आठ सेंटीमीटर हाइट पे चाहिए, कितने सेंटीमीटर हाइट पे, आठ सेंटीमीटर हाइट पे चाहिए, तो बताइए कि तीस मिनट में कितना पानी फ्लो कर जाएगा। यही है ना, चलो भाई अब क्या करना है फटाफट देख लो, ठीक है। तो 30 मिनट में कितने एरिया में पानी फ्लो कर जाएगा, तो बस सिंपल भाई देखो एरिया जो होता है असल में वो लेंथ इनटू ब्रेथ होता है बच्चों, ठीक है। तो चलो अब हमें क्या निकालना है, हाँ भाई हमें निकालना है volume of water, water flowing in 30 minutes, in 30 minutes, ठीक है, is equal to volume of water, water irrigating, irrigating the required area, the required area. Hindi वाले क्या लिखेंगे, 30 मिनट में, 30 मिनट में नहर में बहा पानी, नहर में बहा पानी या जल का आयतन बराबर, बराबर क्या है भाई, क्या है भाई, हाँ, नहर में घेरा गया जल द्वारा क्षेत्रफल, जल द्वारा क्षेत्रफल। तो लो भाई कितना पानी बह रहा है 30 मिनट में, 45,000, ठीक है। अब एरिया निकालना है, तो एरिया क्या होता है, लेंथ इनटू ब्रेथ, तो एरिया छोड़ दो, लेकिन भाई ये जो पानी बह रहा है, जो पानी बह रहा है वो पानी किसमें बह रहा है, आयतन, और आयतन कभी भाई नदी, ओ, आयतन जो होता है वो कभी क्षेत्रफल के बराबर थोड़ी होता है, तो आयतन को आयतन की तरह ही लेना पड़ेगा, यानी कि वॉल्यूम को वॉल्यूम की तरह लेना पड़ेगा। तो ये तो हम ले लिए वॉल्यूम, ठीक है। तो वाटर ने कितना वॉल्यूम कवर कर लिया और कितना एरिया, ठीक है। तो नहर में घेरा गया ज-, जल द्वारा क्षेत्रफल, नहीं नहीं, नहर में, नहर में ऐसे लिखना, नहर में जल का आयतन जिसने, जल का आयतन जो पर्याप्त, प्राप्त क्षेत्रफल घेरता है, प्राप्त क्षेत्रफल घेरता है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, एरिया इनटू में हाइट, हाइट कितनी है 8 सेंटीमीटर, तो 45,000 बराबर एरिया 8 सेंटीमीटर को मीटर में करेंगे तो किससे डिवाइड करना पड़ेगा, 100 से, किससे करना पड़ेगा, 100 से, ठीक है। तो बस बात खत्म कर दो, काट दो भाई जो जिससे कट जाए, 8 से काटो इसको, 8 से नहीं 4 से काट दो, हाँ आठ से काट दो, आठ पंजे चालीस, आठ पंजे चालीस, पांच इसको दिया, आठ छह अड़तालीस, दो इसको दिया, ठीक है, आठ दूनी सोलह, इसको पांच, तो पांच छह दो पांच बराबर एरिया बटे में हंड्रेड, हंड्रेड वहां चला जाएगा, तो पांच छह दो पांच जीरो जीरो इतने मीटर स्क्वायर, इतना एरिया पानी कवर कर लेगा अगर हाइट आठ सेंटीमीटर है। किसकी? पानी की। किसमें? नहर में। ठीक है, चलो कर लो, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। इसके बाद का क्वेश्चन कराऊंगा, बहुत प्यारा क्वेश्चन है वो भी। इसको उतारो आप लोग। चलो बच्चों अब अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन भी बड़ा बेहतरीन क्वेश्चन है, ठीक है। हाँ जी, लास्ट क्वेश्चन, नाइन्थ क्वेश्चन, फिर ये एक्सरसाइज खत्म, ठीक है। हाँ जी, देखेंगे जरा, एक फार्मर है जिसने एक पाइप को कनेक्ट किया, ठीक है, एक फार्मर है जिसने एक पाइप को कनेक्ट किया एक टंकी से, ठीक है, ये टंकी से कनेक्ट कर दिया। भाई इसका जो डायामीटर है वो 20 सेंटीमीटर है, ठीक है, और पाइप के अंदर जो पानी बह रहा है, ये पानी जो बह रहा है वो 3 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से बह रहा है, ठीक है। और भाई जो ये है हमारा टैंक, इस टैंक का डायामीटर जो है वो टेन मीटर है और इसकी जो गहराई है वो दो मीटर है, ठीक है। तो कह रहा बताओ अगर पानी इसमें से इसके अंदर जा रहा है इस स्पीड से, तो बताइए कि ये टंकी कितनी देर में पूरी भर जाएगी। तो भाई अगर इसका डायमीटर यह है तो रेडियस कितना होगा, टेन सेंटीमीटर। तो हो गया भाई मेरा काम, तो आसान था ये तो क्वेश्चन है, नकली सा क्वेश्चन है तो। लो जी, डायामीटर ऑफ सिलेंड्रिकल टैंक, पहले ये देखो टैंक का डायामीटर है दस मीटर, ठीक है, बेलनाकार टैंक का व्यास दस मीटर, हाँ जी, radius of cylindrical tank पांच मीटर, आधा हो जाएगा। बेलनाकार टैंक की त्रिज्या, ठीक है। अच्छा, डायामीटर, डायामीटर ऑफ, हाँ जी, डायामीटर ऑफ, नहीं एक मिनट, हाइट लिख लो ना, डेप्थ, डेप्थ ऑफ, हाँ जी, डेप्थ ऑफ सिलेंड्रिकल टैंक, तो कितना है भाई, दो मीटर, ठीक है। टंकी की गहराई, ठीक है, इसको ना आप छोटा एच मानना, अभी रीजन बताऊंगा क्यों, और इसको मानना आप बड़ा आर, ठीक। अब नाउ, हाँ जी, diameter of, diameter of pipe, cylindrical pipe, cylindrical pipe, तो कितना भाई, ट्वेंटी सेंटीमीटर, ठीक है। बेलनाकार पाइप का व्यास, radius of cylindrical pipe ten centimetre, बेलनाकार, बेलनाकार पाइप की त्रिज्या टेन सेंटीमीटर। अब देखो सारी कंडीशन मीटर में, तो टेन सेंटीमीटर लेना अच्छा नहीं लगेगा, तो टेन सेंटीमीटर को मीटर में जीरो जीरो कट गया तो जीरो पॉइंट वन मीटर, ठीक है। अब हाँ जी, लेंथ ऑफ सिलेंड्रिकल पाइप, हाँ जी, लेंथ ऑफ सिलेंड्रिकल पाइप ये निकालना है, यहां पे मैं कॉमा डालूंगा, ठीक है, पाइप, या चलो ठीक है कॉमा नहीं डालेंगे, पाइप की लंबाई, पाइप की लंबाई भाई आप देख रहे हो तीन किलोमीटर पर आर, तीन किलोमीटर पर आर। भाई तो यहाँ पे ना मैं क्या करूँगा, तीन किलोमीटर पर आर ना करके इसको मीटर पर सेकंड कर दूँगा। इसको किसमें कन्वर्ट कर दूँगा, मीटर पर सेकंड में, या एक मिनट, मीटर पर मिनट में कर देता हूँ इसको, ठीक है। तो कैसे करेंगे भाई, तीन गुने में तो किलोमीटर है तो थाउजेंड, मिनट है साठ, तो क्या हो गया, तीन से कट गया बीस, जीरो से जीरो कट गया, ये हो जाएगा पचास, तो यानी कि पचास मीटर पर मिनट, ठीक है। तो भाई लंबाई यानी एक मिनट में पचास मीटर जा रहा है इसमें से पानी, एक मिनट में कितना, पचास। तो अब हमें क्या निकालना है, अब हमें ये निकालना है कि कितनी देर में ये टंकी भर जाएगी, कितनी देर में ये टंकी भर जाएगी, हमें ये निकालना है। तो चलो भाई कैसे निकालें, हम्म चलिए तो एक काम करते हैं, पहले आ, निकालते हैं नाउ वॉल्यूम ऑफ टैंक, ठीक है, टंकी का वॉल्यूम। तो पाई बड़ा आर स्क्वायर छोटा एच, पाई को पाई रहने दो, बड़ा आर स्क्वायर यानी कि पांच गुना पांच और एच दो, पांच दूनी दस, पांच कितना हो गया पचास, इतने पाई मीटर इस मीटर क्यूब, ये हो गया टैंक का। अब निकालो volume of water in pipe in a minute, in a minute, एक मिनट में पाइप में जल का आयतन, जल का आयतन, तो पाई छोटा आर स्क्वायर बड़ा एच, तो भाई पाई छोटा आर स्क्वायर, आर स्क्वायर, हाँ जी छोटा आर कितना, zero point one into zero point one, ठीक है, बड़ा एच, तो भाई कितना है, एक मिनट में पचास मीटर लेंथ जा रही है, पचास, तो कितना हो गया भाई, इसको इससे करेंगे जीरो पॉइंट वन, इसको इससे करेंगे तो कितना हो जाएगा पांच, और इसको इससे करेंगे तो जीरो पॉइंट पांच, ठीक है, पाई, इतने पाई मीटर क्यूब। नाउ अब क्या निकालना है, total time, total time taken, कुल लिया गया समय, कुल लिया गया समय। अब मैंने क्या बताया था, जब भी एक ज्यादा हो एक कम हो तो हमेशा ज्यादा वाले को कम वाले से डिवाइड करते हैं, तो ये ज्यादा ये कम है तो बस ज्यादा वॉल्यूम ऑफ टैंक अपॉन में वॉल्यूम ऑफ पाइप, ठीक है, टंकी का आयतन बटे में पाइप का आयतन, तो इतना आ गया पचास पाई और ये कितना आ गया जीरो पॉइंट फाइव पाई, पाई से पाई कट गया, यहां से पॉइंट हटाओगे तो नीचे दस आएगा, दस पलट के ऊपर चला जाएगा, पचास गुने में दस बटा पांच, पांच से काटोगे दस, दस गुना दस सौ, तो बच्चों सौ मिनट में टंकी भर जाएगी। कितने मिनट में टंकी भर जाएगी, सौ मिनट में टंकी भर जाएगी, ठीक है।
चलो तो आप इसको कवर करो, बहुत प्यारा क्वेश्चन है ये, ठीक है। तो इसी के साथ हमारी 13.3 खत्म हो गई है और मैं उम्मीद करूंगा कि आप क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर घर से इलेवेंथ एग्जाम्पल करके लाएंगे, ठीक है, टेंथ एग्जाम्पल और नाइन्थ एग्जाम्पल, ठीक है। तो एग्जाम्पल नंबर 9, 10, 11 ये करेंगे आप, ठीक है। फ्रस्टम आपके COURSE से हट गया, लेकिन मैं फिर भी करवाऊंगा क्योंकि नेक्स्ट ईयर के बच्चों के लिए जरूरी होगा, ठीक है। चलिए तो आज की सभा यहीं खत्म करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, ठीक है। और एक नया चैप्टर भी शुरू करवाऊंगा मैं। अब आपका चैप्टर नंबर देखिए बच्चों, ये भी बता दूं मैं कौन कौन से हमने कवर कर लिए हैं। फर्स्ट कर लिया है, सेकंड कर लिया है, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स्थ नहीं हुआ अभी, सेवन्थ, एट्थ, नाइन्थ, टेंथ, इलेवन, नहीं इलेवन नहीं हुआ, ठीक है, अ, ट्वेल्व, थर्टीन हो गया, ठीक है, फोर्टीन, फिफ्टीन, ये सब हो गया, यानी कि अब हमारा इलेवंथ और सिक्स्थ रह रहा, तो ये कवर करेंगे हम, ठीक है। चलिए तो आज की सभा यहीं खत्म करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। और कल आपके पास यानी कि अब नेक्स्ट क्लास में इससे और भी आगे बढ़ेंगे और साथ ही साथ फिर इसके बाद हम सिक्स चैप्टर शुरू करेंगे, ठीक है। चलिए तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।